नमस्कार, आप देख रहे हैं Dilli Bazar. मैं एस के रंजन व्यापार की खास खबरों के साथ। आज विशेष में बात करेंगे पल्सेज इंडस्ट्री के बारे में और हमारे साथ चर्चा के लिए हैं दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री Mangat ram Singhal जी। आइए मंत्री जी से बात करते हैं, क्या बता रहे हैं पल्सेज इंडस्ट्री के बारे में। खुद एक ये ब्रांड है मंगत राम दाल, आप तो जानते ही होंगे। आइए बात करते हैं पल्सेज इंडस्ट्री के बारे में, कुछ पुरानी बातें, कुछ नई बातें, क्या कह रहे हैं, किस तरह से परिवेश बदलने के साथ साथ पल्सेज इंडस्ट्री का परिवेश भी बदला है। मंगत राम जी, Dilli Bazar में आपका स्वागत है। सर, आपसे जानना चाहेंगे, आप एक पल्सेज व्यापारी भी हैं, दिल्ली के पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं और आपका पल्सेज इंडस्ट्री से पुराना नाता है, अनाजों से पुराना नाता के बदलते हुए स्वरूप के बारे में आप क्या कहेंगे?
pulses इंडस्ट्री है।
पहले के व्यापार में और अब के व्यापार में क्या कुछ अंतर आया है?
देखिए, पहले जो हमारे दाल मिल होते थे वो बड़ी छोटी स्केल पे होते थे। छोटी छोटी जगह होते थे छोटे छोटे प्लांट होते थे और हम लोग जो हैं, जितने भी दाल मिल वाले हैं, सब जितने नए बाज़ार के आड़ती होते थे, उन पर निर्भर करते थे। क्योंकि हमारा माल जो बिकने जाता था, वो आड़ती के यहाँ जाता था और जो हमारे फाइनेंसर होते थे, वो भी आड़ती होते। ये नहीं है कि छोटा प्लांट लग गया बीस तीस पचास लाख में, आज करोड़ों रुपए में प्लांट लग रहे हैं। आज बीस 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 करोड़ के, तीस तीस करोड़ के, सौ सौ करोड़ के प्लांट आज दिल्ली में लग रहे हैं। और सबकी अपनी जितने भी दाल मिल वाले हैं, उनकी फाइनेंशियल पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती जा रही है। पहले जो था आड़ती, वो दाल मिल, जो दाल मिल वाले आड़तियों पर डिपेंड करते थे, निर्भर करते थे।
जी।
आज यही नए बाज़ार में व्यापार की हालत हो गई है कि पहले जितना भी दाल मिल में प्रोडक्शन होती थी, वो नए बाज़ार के में आड़तियों के थ्रू बिकती थी। अब हर दुकानदार या हर व्यापारी पूरे भारतवर्ष का डायरेक्ट मिलों से माल लेने लगा है। इसलिए नए बाज़ार में जो काम था वो कम होता जा जा रहा है। मिल वालों के पास डायरेक्ट काम होता जा रहा है।
जो नया बाज़ार में पल्सेज दुकानें हैं, अधिकतम दिल्ली के सराउंडिंग एरिया में उनके गोडाउन्स और मिलें बनी हुई हैं। तो नया बाज़ार से काम हो या उनके मिल से काम हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से परिवेश बदला, वो पल्सेज इंडस्ट्री में मिक्सिंग के बारे में आप क्या कहेंगे?
समस्या आ रही है।
देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जो आप मिक्सिंग की बात कर रहे हैं, दालों में मिक्सिंग का कोई सवाल ही नहीं होता। क्या दालों में क्या मिक्स करेंगे? ये कुछ लोगों को यही नहीं पता कि दालों पे polish किस तरह की होती है। कोई रंग की थोड़ी polish होती है, उसका एक सिस्टम है। बड़े बड़े रोल होते हैं, रोलों में से वो पक्का माल निकाला जाता है, उस चीज़ को हम polish कहते हैं। और जिनको इस ट्रेड के बारे में नहीं पता, वो उस polish को ये कहते हैं जी पता नहीं इसमें रंग लगाते हैं, तेल लगाते हैं, पानी लगाते हैं, क्या लगाते हैं। जिन आदमियों को दालों के बारे में नहीं पता तो वो बड़ी बड़ी अफवाहें उड़ाते हैं। जो देश की बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो भरम फैलाती हैं एडवर्टाइजमेंट करके, बड़ा बहुत बड़ा एडवर्टाइजमेंट दे के, बहुत बड़ा पैसा दे के वो कहती हैं कि हम unpolished दाल बेच रहे हैं। वो जितना भी है वो गलत एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं कि वो polish वाली दालें हो के उनको unpolished का जो वर्ड यूज करते हैं, क्योंकि polish नाम की कोई चीज़ नहीं होती दालों में। केवल जो रूल होते हैं, मशीन होते हैं, उनसे उनमें उनकी घिसाई करके उनकी चमक दे के उसको हमारी देसी भाषा में हम वो वर्ड है polish, क्योंकि जब मैं दाल को हम चमकाते हैं तो उसको हम polish बोल देते हैं। या तो जब उसमें शाइनिंग आती है दाल में, उसको ये लोग समझते हैं कि हम कलर लगाते हैं, वो हम उसको जो हमारे रोल मशीन होती है उससे उनको रगड़ा दे के, बल्कि हमें तो नुकसान है polish करने में, क्योंकि हमारी जो यील्ड है, कस है, हमारी दालों का कम बैठता है।
जी।
जितनी हम दाल की घिसाई करेंगे उतना उसका माल कम बैठता है। तो polish का मतलब ये नहीं है कि कोई कलर या और कोई चीज़ें लगाई जाती हैं। तो ये लोगों को वहम है, शक है। जो दाल मिल वाला है कोई मिक्सिंग नहीं है, किस चीज़ की मिक्सिंग करेंगे? हर चीज़ जितनी कॉस्टली है। पहले बात दूसरी थी कि कोई दाल सस्ती होगी या दूसरी चीज़ होगी, जैसे किसारी के बारे में बात करते थे, आज तो किसारी भी गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया तीन परसेंट, कि तीन परसेंट यदि किसारी दाल में होगी तो वो मिक्सिंग नहीं मानी जाएगी, वो अलाउ होगी सैम्पलिंग में।
जी। जी।
तो ये जो बहानेबाजी हो रही है कि ये polish करते हैं, कलर करते हैं, किस लिए कलर करेंगे जब नेचुरल जो चीज़ है नेचुरल है, उड़द जो है ब्लैक है तो हरी रहेगी, अरहर की दाल पीली है तो पीली रहेगी। तो ये जो चीज़ें मिक्सिंग की बात या polish की बात करते हैं, ये सारी गलत बातें हैं।
जी। सर, अगर मिक्सिंग नहीं है, क्वालिटी अंतर तो आप मानते होंगे, क्वालिटी अंतर तो है। अगर किसी कॉलोनी में दिल्ली को ही अगर लेकर के चले, अगर वो एक दाल खाता है और एक झुग्गी वाला जो दाल खाता है, दोनों दालें एक ही मिल से निकल कर के आती है, लेकिन दोनों के रेट में डिफरेंस होता है। इस डिफरेंस को किस तरह से मेंटेन किया जाता है?
देखिए, ये ऐसा होता है, दालों की ग्रेडिंग होती है।
जी।
दाल तीन चार टाइप से निकाली जाती है। एक मोटी जाली से निकाली जाती है, एक छोटी जाली से निकाली जाती है। जो ऊपर की जाली से निकाली जाती है, जो अपर क्लास होती है, वो हाई क्वालिटी में गिनी जाती है। जो छोटी जाली से जो उसका बचा हुआ माल निकलता है वो मिडिल क्लास में गिनी जाती है। जो उससे छोटा माल निकला जाता है वो थर्ड क्लास में निकला जाता है। जो छोटा माल निकलेगा वो सस्ता होगा, जो बीच का माल निकलेगा वो उससे थोड़ा तेज़ होगा, और जो टॉप माल निकलेगा वो उससे तेज़ होगा। तो हर आदमी की अपनी अपनी चॉइस है। जैसे तुअर की दाल में एक फूल दाल होती है, वो टॉप की दाल होती है, और एक जो होती है एक बीच की मिडल दाल होती है, वो उसके रेट थोड़े कम होते हैं।
जी।
एक वो आती है टुकड़ा टाइप तुअर की दाल आती है, उसके रेट और सस्ते होते हैं। तो ये कोई उसका डिफरेंस नहीं है। एक मिल में तीन चार टाइप की वैरायटी बनती है, जो ग्रेडिंग करके उसे छान के मोटा माल अलग निकालते हैं, उससे छोटा अलग निकालते हैं, उससे छोटा अलग निकालते हैं और फिर दो और छोटी दाल हो जाती है तो उसको और निकालते हैं। तो ये ग्रेडिंग का फ़र्क है और ग्रेडिंग के हिसाब से ही रेट होती है।
जी सर, चलते चलते आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप एक लंबे समय से पल्सेज में डील कर रहे हैं, पूरा फैमिली जो है पल्सेज में लगी हुई है। आपका जो ब्रांड है मंगत राम दालें, जो देश के कोने कोने में बच्चे बच्चे के जुबान पर जो है मंगत राम दालों के में क्या कहेंगे, आप अपनी क्वालिटी को किस तरह से मेंटेन करते हैं?
क्वालिटी के बारे जो है स्वाद।
देखिए, मुझे मालूम है कि सबसे पहले मैंने उन्नीस सौ चौंसठ में दाल में लगाया था, तो मैं, मैं बाद में राजनीति में आया हूँ उन्नीस सौ सतहत्तर में, तेरह साल मैंने दाल मिल लगाया।
जी।
तो तेरह साल में हमने ये सीखा कि क्वालिटी मेंटेन करो। यदि आप क्वालिटी मेंटेन करोगे तो आप जिसने बनाई है, जिसने अपना ट्रेडमार्क इस्टेब्लिश किया है, आज वो जो दाल मिल है वो अच्छी प्रोस्परस कर रहे हैं, अच्छी तरक्की कर रहे हैं। तो हमने जो हमारी दालें हैं, हमने इसमें भी क्वालिटी का ध्यान रखा है, क्वालिटी का ध्यान रखा है। फिर जो यहाँ की हमारी स्वदेशी दालें हैं, जैसे महाराष्ट्र की दालें हैं, मध्य प्रदेश की दालें हैं, राजस्थान की दालें हैं, हम वो दालें यूज करते हैं। हम इम्पोर्टेड दालें या दूसरे टाइप की दालें हम इस्तेमाल नहीं करते। जैसे तुअर की दाल म्यांमार से आ रही है तो वो उसका टेस्ट अलग है।
जी।
हमारी महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश की तुअर का दाल अलग से उसका स्वाद है। इसी तरह हमारे जो काबुली चने हैं वो हमारे जो मध्य प्रदेश, पंजाब या महाराष्ट्र से आते हैं, उसका अलग स्वाद है। और इसी तरह चना भी जो बाहर के हमारे प्रदेशों से आता है, एमपी से, राजस्थान से, हरियाणा से या महाराष्ट्र से, उसका स्वाद अलग होता है। तो हम उस चीज़ को लेके जो टॉप की चीज़ें हैं वो अपनी पैकिंग में हम रखते हैं और उससे क्वालिटी भी अच्छी आती है, उसका स्वाद भी अलग होता है। जो हमारी दालें एक बार जो आदमी खा लेता है तो वो बार बार उसी दाल को खाने की कोशिश करता है। तो हमने क्वालिटी को मेंटेन किया है और क्वालिटी की वजह से हमारा नाम चला है और क्वालिटी की वजह से हमें बाज़ार भाव में अपने रेट मिल रहे हैं।
जी सर, ख़ास करके आपके यहाँ जो दालें, आपकी जो दालें फेमस है वो उड़द और मूंग है, इस बारे में क्या?
उड़द और मूंग की तो हमारी प्रोसेसिंग है, हम खुद बनाते हैं।
जी।
उड़द की दाल भी हमारे मिल में प्रोसेस होती है, मूंग की दाल भी हमारे मिल में प्रोसेस होती है। तो उसमें भी हम क्वालिटी का ध्यान रखते हैं, उसमें भी वही चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं जो हमारी स्वदेशी हैं, हमारे प्रदेशों से आई हुई कच्ची दाल है, उस कच्ची दाल को हम पक्की दाल में बदलते हैं। तो इसलिए हमारा जो होलसेल में है वो मूंग उड़द में हमारा ट्रेड है बढ़िया और मास्टरी भी है उस लाइन में, इसलिए वो हमारी चीज़ें मूंग और उड़द की मशहूर हैं, फेमस है।
जी।
मंगत राम जी, दालों के बारे में इतनी जानकारी देने के लिए और अपने ब्रांड मंगत राम दाल के बारे में जानकारी देने के लिए और Dilli Bazar से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
रंजन जी, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि आपने जो लोगों में एक भ्रम है कि मिल वाले polish लगाते हैं, मिल वाले रंग लगाते हैं, वो जो आप जब आपने इस पे दिखाएंगे उनका भ्रम दूर हो जाएगा। ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां भ्रम फैला रही हैं कि हम unpolished दाल बेच रहे हैं, सारी दालें polish होती हैं, चाहे हो चाहे किसी की भी दाल हो, सब दालें जो हैं वो मशीनों से polish की जाती है, ना कि उसमें कोई रंग लगाया जाता है ना और कोई चीज़ें लगाई जाती। एक polish तो एक पॉपुलर वर्ड है कि ये दालें polish हैं या unpolished हैं। जैसे मूंग की दाल दाल है साबुत की दाल है या उड़द की, उसमें कोई कलर थोड़ी लगाया जाता है, उसको polish किया जाता है। तो उसमें हम polish मूंग कहते हैं या polish उड़द कहते हैं कि ये पालसी मूंग है, ये पालसी उड़द है। जो हमारा देसी शब्द है इस्तेमाल करने का, वो इस्तेमाल हम करते हैं। और जब आप लोगों का ये भ्रम दूर करेंगे तो मैं समझता हूँ कि दाल वाले हैं उनको जो ये लोग बेईमान बताते हैं, वो बेईमानी से उनका जो मार्क है वो हट जाएगा। तो ये आपके माध्यम से लोगों को समझाने की बात है।